परिशान होना पड़ता है घर परिवार में बहुत सी परिशानियां आती है यहां तक कि जो बच्चे होते हैं उनको बहुत बुरा आसा पड़ता है तो आईए जानते हैं हम आसान उसका लेकर आए हैं जो आप घर से मिलने वाली चीजों से इसका इस्तमाल कर सकते हैं इस चीज को बना सकते हैं और इस चीज का हमेशा के लिए इस्तमाल कर व्यक्ति की लट से दूरी बना सकते हैं जिया दोस्तो आपको करना क्या है जिसे की व्यक्ति की जो लट हो छूट पाए वो व्यक्ति कैसे हमेशा के लिए सराब छोगी दोस्तो सराब जब भी व्यक्ति पीता है तो बिमारियां उसके सरीर में इतनी जादा आजाती है तो आईए जानते हैं इन बिमारियों से आप कैसे अपने परिवार को अपने धर में को जो भी व्यक्ति सराब का सेवन करता है उसे बचा सकते हैं दोस्तों आपको करना क्या है, सूंट आपको लाना है रहे हैं, आप अधरक ले आईए, अधरक को सुखा खर ऊचून बना लिए, यह सूंट होता है, सेकेन है अजवाइन अब आपको करना क्या है आईए जानते सबसे पहले दोस्तो एक लास आप पानी रख लीजिए उसे एक लास पानी में एक चमज आपको आजवायन डालना हím इंडिक चमज सूब डालना है इस पानी को अच्छे से बॉयल होने दीजिए तब तक कि यह आधा गलास नहुंजा इस आधे गलास पानी को आप रोज सुब आप लगातार करेंगे तो इससे आपको बहुत फाइदा होगा और व्यक्ति की लट छूटने लगेगी उमीद करते हूं राइशा दोस्तों क्योंकि जब सराप पीते हैं तो आपके सरीर में अनिक बदलाव आते हैं तो दोस्तों आप ऐसा क्या करें जिससे की व्यक्ति की जो लट है वो छूटे और व्यक्ति हमेशा के लिए सराप छोड़ दे कभी भी सराप ना पी तो आईए जानते हैं आपको करना क्या है जिसकी वज़े से आप सराप की लट को हमेशा के लिए छोड़ पाएं और सराप से हमेशा हमेशा के लिए दूरी बना ले तो दोस्तों चा ऎसे चुछ च्झालोम में कश्पा दोगारी यांदें दोस्तों आपको क्या है। तुल्सी के जो भी palavra होते हैं।ंकल चूर्णों के वबति स मैं लिए था चूर्ण कारश Umutifecs ब्ले को नकारी में लियбо नगारा। दस तुलसी के पत्ते, दो से तीन तुलसी के पत्ते डाल कर चाय बना कर व्यक्ति को दिज दीजे, ऐसा करने से फायदा होगा, व्यक्ति की लच छूटेगी और व्यक्ति सर आप छोड़ देगा, उमीद करते हैं और आशा करते हैं, जानकारी पसंद आई होगी, थेंक्यू सो प्यक्ति की आप होगी और अजए उक्ति सावगी और शूटेगी और व्यक्ति आपिए कुलसी कर शोड़ के व्यक्ति झाल झाल